नमस्कार, duniyadari की बातें लेकर हाजिर हूं मैं सर्वमित्रा। Priyanka Gandhi ने यूपी चुनाव में कांग्रेस को फ्रंट रो यानी सामने की पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया है। पार्टी को तो प्रियंका ने उठा दिया, लेकिन खुद प्रियंका कहां से उठ रही हैं, यानी कहां से चुनाव लड़ रही हैं, ये आज की राजनीति में एक दिलचस्प सवाल बना हुआ है। क्या रायबरेली से प्रियंका अपनी किस्मत पहली बार आजमाएंगी या अमेठी को चुनेंगी, या फिर वाराणसी को अपना निर्वाचन क्षेत्र बनाएंगी, या कि लखीमपुर खीरी में अपना दम एक बार फिर दिखाएंगी, या इन सब की जगह अपनी ससुराल मुरादाबाद से पर्चा भरेंगी। और इनसे भी बड़ा सवाल ये है कि क्या Priyanka Gandhi चुनाव लड़ेंगी या केवल कांग्रेस को जीत दिलाने के लिए ही काम करती रहेंगी। आप जानते ही हैं कि यूपी समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तैयारियों में अब निर्वाचन आयोग जुट गया है और उम्मीद है कि जल्द ही चुनावों की तारीखों का ऐलान हो जाएगा। सभी पार्टियों में टिकट के दावेदारों में खलबली मच चुकी है। पार्टी दफ्तर से लेकर बड़े नेताओं के दरवाजे तक सलाम ठोके जा रहे हैं कि किसी तरह टिकट मिल जाए। एक बार उम्मीदवारी पक्की हो जाए तो फिर जीत मिले या हार, राजनीति में कद थोड़ा बढ़ ही जाता है। भाजपा, सपा, कांग्रेस, बसपा, रालोद और तमाम छोटे बड़े दलों में अब योग्य उम्मीदवारों की तलाश शुरू हो गई है। योग्यता का पैमाना अक्सर ये होता है कि आपका जनाधार कितना पक्का है और दूसरी बात, आप पार्टी के लिए कितना खर्च कर सकते हैं। इन दो योग्यताओं के अलावा अक्सर परिवार का रसूख भी काम आ ही जाता है। सारे दल मिलकर भले ही कांग्रेस पर यह इल्जाम लगाते रहें कि पार्टी में वंशवाद है, लेकिन सच तो ये है कि भाई भतीजावाद से कोई भी दल अब बचा नहीं है। सभी पार्टियों में किसी के बेटे, किसी की पत्नी, किसी के भतीजे या किसी के भाई को टिकट देने का रिवाज कायम है। वैसे कांग्रेस ने तो इस बार ऐलान कर दिया है कि वो 40% टिकट महिलाओं को देगी। कांग्रेस के इस कदम के बाद ऐसा लगता है कि यूपी की राजनीति में सबसे अधिक महिला प्रत्याशी देने का रिकॉर्ड कांग्रेस के नाम ही जाएगा। वैसे भी Priyanka Gandhi ने इस बार जिस तरह चुनावों को महिलाओं की ओर मोड़ दिया है, उससे यूपी की राजनीति में कांग्रेस तो मजबूत हुई है, महिलाओं के मुद्दे पर बाकी दलों को भी कुछ न कुछ कहने या करने को विवश कर ही दिया है। Priyanka Gandhi एक शहर से दूसरे शहर रैलियां कर रही हैं, सभाएं कर रही हैं और हर बार महिला सशक्तिकरण को अहम मुद्दे की तरह पेश कर रही हैं। चित्रकूट के घाट पर उन्होंने महिलाओं के साथ अनूठे अंदाज में संवाद किया। इससे पहले बाराबंकी के खेतों में महिलाओं के हाथों से खाना खाया। महिलाओं के लिए कांग्रेस का अलग घोषणा पत्र वो जारी कर ही चुकी हैं और अब शनिवार को अपने भाई rahul gandhi के साथ Priyanka Gandhi अमेठी पहुंची थी, जहां दोनों भाई बहनों का ऐसा जबरदस्त स्वागत हुआ कि बीजेपी उससे परेशान हो गई।
मैं तेरह साल की थी जब पिताजी के साथ यहीं से कुछ किलोमीटर दूर तातारपुर के एक छोटे गांव के पास हम रहते थे और वहां से अपने पिताजी के जीप में उनके साथ बैठकर गांव-गांव में जाते थे, आप सबसे बात करते थे, आपकी समस्याओं को समझते थे। आज कुछ ही दिनों में मैं 50 साल की होने वाली हूं। ये एक बहुत ये एक बहुत पुराना रिश्ता है आपके साथ। आपने निभाया, हमने निभाया। मैं हमेशा यहाँ आती थी तो मैं हमेशा कहती थी, राजनीतिक रिश्ता नहीं है, पारिवारिक रिश्ता है, जज्बात का रिश्ता है और वो रिश्ता आज भी कायम है।
खासकर अमेठी से सांसद स्मृति ईरानी तो इतनी परेशान हो गई कि उन्होंने कुछ महिलाओं का वीडियो जारी कर यह आरोप लगा दिया कि इन लोगों को कंबल और साड़ी का लालच देकर बुलाया गया था। हालाँकि उनका ये वीडियो वाला ट्वीट ज़्यादा देर तक चुनावी मैदान में टिक नहीं पाया, क्योंकि बदले में कई ऐसे वीडियो जारी हो गए जिनसे पता चलता है कि अमेठी में राहुल और प्रियंका का परिवार के लोगों की तरह स्वागत किया गया और इतनी बड़ी भीड़ किसी लालच में नहीं बल्कि गांधी परिवार से लगाव के चलते इकट्ठे हुई थी। कुछ ऐसे वीडियो भी सामने आए जिसमें स्मृति ईरानी पर ही वादा खिलाफी का आरोप कुछ महिलाएं लगा रही हैं। यानी स्मृति ईरानी को ये समझ आ गया होगा कि एक बार rahul gandhi को हराने का ये मतलब नहीं कि अमेठी हमेशा के लिए उनकी हो गई। अमेठी अब भी गांधी परिवार का गढ़ है और यहाँ किसी का बहुत देर तक टिकना मुमकिन नहीं है। अमेठी की सभा में जिस तरह से rahul gandhi ने अमेठी को अपना घर बताया, उससे जाहिर हो गया कि आने वाले चुनावों में यानी 2024 में राहुल एक बार फिर से यहाँ किस्मत आजमा सकते हैं। वैसे उससे पहले यानी 2022 के चुनाव में क्या Priyanka Gandhi अमेठी से विधानसभा चुनाव लड़ सकती हैं, ये जानने में अब सबकी दिलचस्पी है। आप जानते ही हैं कि 2004 में rahul gandhi जब राजनीति में नए-नए उतरे थे तो Priyanka Gandhi ही उन्हें अमेठी लेकर गई थी। उनका परिचय करवाते हुए प्रियंका ने जनता से तब कहा था, ये मेरे बड़े भाई हैं, यहाँ से चुनाव लड़ेंगे, आपको समर्थन देना है। इसके बाद rahul gandhi को जबरदस्त जीत यहाँ से मिली थी। इससे पहले 1999 में जब सोनिया गांधी ने पहला चुनाव जीता था, तब से प्रियंका ही अमेठी और रायबरेली का काम देख रही हैं। दरअसल 1981 में जब राजीव गांधी पहली बार यहाँ से चुनाव लड़े थे, तब Priyanka Gandhi कटे हुए बालों वाली छोटी सी लड़की थी। वो अपने पिता राजीव गांधी के साथ वहां आई थी और तब अमेठी के लोगों ने प्रियंका को प्यार से भैया जी कहा था। आज भी अमेठी और रायबरेली में उन्हें बहुत से लोग भैया जी ही कहते हैं और वैसा ही प्यार और सम्मान उन्हें देते हैं जो एक जमाने में फिरोज गांधी, इंदिरा गांधी, संजय गांधी और राजीव गांधी को दिया करते थे। तो अमेठी और रायबरेली से Priyanka Gandhi का रिश्ता तब का है जब वो कांग्रेस की सदस्य नहीं थी, और अब तो वो न केवल कांग्रेस की महासचिव हैं बल्कि यूपी चुनाव की कमान भी प्रियंका के हाथों में ही है।
अमेठी के बाद रविवार को Priyanka Gandhi रायबरेली में थी, जहां उन्होंने फिर से ladki hoon lad sakti hoon का नारा बुलंद किया था। इससे पहले अमेठी में भी यही नारा काफी बुलंद हुआ था। रायबरेली के shakti samvad में Priyanka Gandhi ने कहा कि जहां भी मैं गई यही देखा कि महिला पर अत्याचार हुआ है। जब मैं गिरफ्तार हुई तब मैं बहुत लड़ी, दो पुलिसकर्मी मुझसे भी बहुत लड़ी, लेकिन उन्हें देखकर मैंने उनसे बात की तब पता चला कि उनका भी शोषण हो रहा है, क्योंकि जितने घंटे वो काम करती हैं उस हिसाब से वेतन नहीं दिया जाता। इसलिए मैं बस यही कहकर आपको समझा सकती हूँ कि लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, तो आप सबको भी अपने अधिकार के लिए लड़ना होगा। हाथरस और उन्नाव का जिक्र कर उन्होंने कहा, ये सब देखकर ही मेरे मन में ये बात आई कि मुझे महिलाओं के लिए कुछ करना है। तभी हमने महिला घोषणा पत्र बनाया। इसमें वो सभी कार्यक्रम बताए गए हैं जो हम महिलाओं के लिए कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि परिवर्तन एकजुट होकर ही लाया जा सकता है। हम ये घोषणा पत्र लेकर आए हैं, तभी सब पार्टियां अब महिलाओं के बारे में सोचने लगी हैं। लेकिन ये वही नेता हैं जो चुनाव में की गई घोषणा को जीत के बाद भूल जाते हैं। ऐसे में अगर देश की महिलाएं एकजुट होकर आवाज उठाएं कि हमारे लिए काम करो, तो देखिएगा देश की राजनीति जरूर बदलेगी। तो कुछ इस तरह महिलाओं को साथ लेकर देश की राजनीति बदलने का दावा Priyanka Gandhi कर रही हैं। लेकिन ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या वो खुद चुनाव के मैदान में उतरती हैं, और अगर उन्होंने अमेठी या रायबरेली को अपना निर्वाचन क्षेत्र बनाया तो सपा और भाजपा वहां किन्हें खड़ा करेंगे। ऐसे कई दिलचस्प सवाल अभी यूपी में उठेंगे, जिनके जवाब शायद और मजेदार होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।